दोस्तों, जो भी कैंडिडेट CISF constable और ट्रेड्समैन के लिए अपना फॉर्म भरे थे उनके लिए काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, क्योंकि आपका जो एडमिट कार्ड है वो जारी हो चुकी है। यहाँ पर देखेंगे इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आएंगे, आपको नोटिस वाले और बोर्ड वाले जो सेक्शन है जिसमें देखेंगे कई सारे आपको विकल्प यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। यहीं पर आपको एक विकल्प मिलेगा PST PET documentation trade test for the post जो है आपका कांस्टेबल और ट्रेड्समैन के लिए जो वैकेंसी आई थी जिसके लिए शेड्यूल कर दी गई है, ये 5 अप्रैल 2023 को है, जिसको आप क्लिक करके आप यहाँ से पूरी जानकारी को देख भी सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करनी है उसकी सारी जानकारी समझिए, आपको हम पूरी जानकारी बता रहे हैं। आप चाहे तो इनके वेबसाइट पे या वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक या online update S T M dot in के वेबसाइट पर आकर नीचे एडमिट कार्ड वाले सेक्शन से भी आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। अब इनके वेबसाइट पे आएंगे तो एक ऑप्शन आपको लॉगिन का भी मिलता है, या हम डायरेक्ट लिंक आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, जहां पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड, कैप्चा को डालकर डायरेक्ट सबमिट करेंगे। अगर यहाँ पर आप नहीं पहुंच पाते तो इस प्रकार का साइट खुलेगा जहां पर एक ऑप्शन मिलता है कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2022, जिस पर आपको क्लिक करना है और आपके सामने इस प्रकार कांस्टेबल ट्रेड्समैन का जो बहाली आई थी जिसके लिए आपको लॉगिन करने का पेज आता है। ध्यान रखेंगे अभी आपको किसी भी प्रकार के फॉरगेट करने की आवश्यकता आपको नहीं दिया गया, इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो आईडी पासवर्ड जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड है वो आपके जो रजिस्टर ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी को चेक करें। ईमेल आईडी में आप CISF लिखेंगे तो इनका जो भी आपका आईडी पासवर्ड आया होगा वो आपको मिल जाएगा। तो अभी फिलहाल फॉरगेट का कोई ऑप्शन है नहीं, यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को कैप्चा को डालकर सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही आपके सामने कई सारे विकल्प मिलेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे एडमिट कार्ड आप दो माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको आप इंग्लिश माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं, या आप चाहते हैं इसे हिंदी में डाउनलोड करना तो आप हिंदी वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, जिससे होगी क्या कि जो भी दिशा निर्देश होगी और जो भी डिटेल आपके एडमिट कार्ड पर प्रिंट होगी वो सभी डिटेल आपका हिंदी या इंग्लिश में आपकी रहेगी, जिस भी माध्यम से आप इसको प्राप्त करना चाहते हैं। जहाँ पर आपकी सारी जानकारी मेंशन होगी। ये आपका एडमिट कार्ड है, इसी एडमिट कार्ड को लेकर आपको जानी पड़ेगी, जिसमें आपका जो पोस्ट होगा पोस्ट देखने को मिलेगा, roll number, registration number, candidate का नाम, ये सभी डिटेल को हमने ब्लर किया है क्योंकि ये डिटेल दिखाना अलाउ नहीं होता है। नीचे वाले पेज में देखेंगे आपका सारा डिटेल होगी, जो CISF का जो यूनिट होगा जहां आपको जाना है वो सभी जानकारी मिलेगी और पूरी डिटेल इसमें मेंशन होती है कि आपको किस जगह पे जाना है, आपका नियर में बस स्टेशन कितने दूर है, साथ ही रेलवे स्टेशन कितने दूर है, एयरपोर्ट कितने दूर है, क्या आपका समय है, किस टाइम में आपको जानी है और क्या क्या यहाँ पर देखें कि जो डॉक्यूमेंटेशन है जो आपने अपलोड नहीं किया था उन सभी डॉक्यूमेंट को भी आपको रख लेना है। तो इस प्रकार इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए और सभी दिशा निर्देश इनका एडमिट कार्ड पर अंकित होगी, जिसे आप खुद से एक बार रीड आउट करें और अपने जो आ, सेंटर पर निर्धारित समय से पहले आपको पहुंच जानी है। मैं आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।